एलो स्टूडेंट्स तोड़े बिल डिस्कस मिसलियनियस एक्ससाइज ऑफ चैप्टर नंबर फाइव और कोश्य नंबर ट्वंटी टू देखिये क्या है इफ यह आपको डिटर्मेंट गिवन है सो करना है इस्टेट्मेंट आपको स्क्रीन पर दिकरा होगा किसी तुट टिस्टी किसी डिटर्मेंट जटर्मेंट बहुता है इस्टतर डिशक्ति टिशलियों जिए कैसे उपन होगा आप यही तो लिखोगे F-X यह Y है मैंने Y लिखा F-X जब आप इसको multiply करेंगे ऐसे तो क्या आएगा M-C-B-N माइनस का G-X और यही ऐसे L-B-A-M यह हो गया अब क्या करेंगे आप इसको on differentiating both side जैसे both side differentiate करेंगे यह हो जाएगा Y- is equal to देखे यह तो पूरा constant है यहाँ भी constant है यह भी constant है तो यह ज़िते चलेंगे F-X का differentiation करेंगे तो आप क्या आएगा F-X और यह बिल्कुल ऐसे ही चलेंगे ठीक minus इसका करेंगे तो G-X L-C-A-M प्लस H का करेंगे तो H-X L-B-A-M यह आएगा अच्छा यह आ गया है तो इसको अगर हम वापस determined form में लिखें तो क्या नहीं लिख सकते हैं तो therefore Y- is equal to जैसे determined से आपने इसको इसमें क्या हम इससे determined वापस नहीं जा सकते हैं क्यों नहीं जा सकते हैं लिख देते हैं therefore यह क्या आएगा यहाँ पर F-X G-X and H-X यह हो गया रिमेनिंग चीजह क्या आएगा यहाँ पर यह L आएगा तो वैसे ही यह A हो गया यह M हो गया यह B हो गया यह N हो गया यह C हो गया क्योंकि हमने इन में तो कोई चेंज किया नहीं जैसे उपर थे वैसे यह नीचे भी आ जाएंगे ठीक ना तो बस हमें यह यह तो प्रूफ करना था यह हो गया कोश्य हमारा Hence proof इसका मतलब क्या है डिटर्मिनेंट में हम क्या करेंगे जब डिफ्रेंसेशन करना होगा तो उपर की जितने भी टम है यह Fx, Gx, Chx इनका डिफ्रेंसेशन कर देंगे बाकी टम एज़ेटिस आ जा जाएंगे ठीक तो पॉस्ट दे वीडियो नोटें डाउं झाल झाल